Hello everyone, welcome back to online study zone. आज के इस Video हम लेकर आए हैं प्रमुख गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इससे पहले मैंने गवर्नर जनरल पे ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, हमारे चैनल पे पहली बार आए तो आप उस वीडियो को देख लीजिए। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की पूरी कोशिश करूँगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस वहाँ से भी आपको मैच करने को देखा जा सकता है और यहाँ पे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ है ही, तो आप दोनों को ज़रूर देखें। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारतीय नागरिक सेवा का प्रवर्तन किया गया किसके द्वारा? भारतीय नागरिक सेवा का जनक किसे माना जाता है? भारतीय नागरिक सेवा का प्रवर्तन किसने किया? तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी, कॉर्नवालिस। ठीक है, कॉर्नवालिस के शासनकाल में, और कॉर्नवालिस को ही भारतीय नागरिक सेवा के जनक के रूप में माना जाता है। C will be right answer. अच्छा, कॉर्नवालिस की बात कर ही रहे तो कॉर्नवालिस से संबंधित अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इनके समय की जो महत्वपूर्ण घटनाएं थी वो कौन-कौन सा था। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस ने स्टार्ट किया था 1793 में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सेकेंड पॉइंट की बात करें तो इनके समय में तृतीय मैसूर युद्ध हुआ था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखिए, लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? देखिए ध्यान रखिएगा, लॉर्ड वेलेस्ली ने सहायक संधि को स्टार्ट किया था। अक्सर क्वेश्चंस पूछा जाता है कि सहायक संधि को किसने स्टार्ट किया, सहायक संधि से संबंधित जो गवर्नर जनरल थे वो कौन थे, तो लॉर्ड वेलेस्ली, ये याद रखेंगे। और बंगाल के शेर खुद को कहा करते थे लॉर्ड वेलेस्ली। ठीक है, तो यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था, तो सही आंसर बनेगा पेशवा बाजीराव द्वितीय। ठीक है, पेशवा बाजीराव द्वितीय ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, जो कि बसीन की संधि यानी बेसीन की संधि कह सकते हैं, 1802 के तहत इन्होंने सहायक संधि को स्वीकार कर लिया था। चलिए अगला क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और देखिए राइट आंसर क्या होना चाहिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो पॉइंट्स दिए गए, दोनों को पढ़ेंगे और बताना है कि कौन सा कथन यहाँ पे सही होगा। तो आप गेस करिए कि राइट आंसर क्या होना चाहिए, अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को पढ़िए। तो हम चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं, पढ़ते हैं। रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो पहला पॉइंट तो गलत हो जाता है क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव जो थे वो कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल थे, ना कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में हम लोग वारन हेस्टिंग्स को जानते हैं, तो यहाँ पे इसलिए फर्स्ट पॉइंट गलत है। Second point, William Bentinck Bharat के प्रथम गवर्नर जनरल बने, ये बिल्कुल सही है क्योंकि 1833 का जो चार्टर एक्ट आया था उसके तहत ये कहा गया कि जो बंगाल के गवर्नर जनरल होंगे उसको भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कहा जाएगा। तो उस वक्त पहले जो भारत के गवर्नर जनरल बने वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा, केवल और केवल दो बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन से। अच्छा, ऊपर हम लोगों ने क्वेश्चन देखा, देखिए रॉबर्ट क्लाइव का नाम यहाँ पे आया, तो रॉबर्ट क्लाइव ये ध्यान रखिएगा कि रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल में द्वैत शासन को शुरू किया था, बंगाल में द्वैत शासन को स्थापित किया था, जिसको समापन, जिसका समापन किसने किया, वारन हेस्टिंग्स ने। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। सुरक्षा प्रकोष्ठ कह सकते हैं, रिंग फेंस पॉलिसी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर बनेगा वारेन हेस्टिंग्स। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है। अच्छा, वारेन हेस्टिंग्स के समय में आपको ये याद रखना है कि वारेन हेस्टिंग्स के समय में ही प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का शुरुआत भी हुआ और समापन भी इसी के समय में हुआ था। और साथ ही साथ ये भी आपको याद रखना है कि वारेन हेस्टिंग्स ही वो शासक था जिसने द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था। मैंने आपको ऊपर में बताया था इसके बारे में। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला पॉइंट से बनता है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था। जस्ट अभी बात किए थे हम लोगों ने कि रॉबर्ट क्लाइव जो थे उन्होंने द्वैत शासन प्रणाली को शुरू किया बंगाल में, लेकिन वारेन हेस्टिंग्स ने इसको समाप्त किया था। तो C will be right answer. Next one, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? और वो कोई और नहीं वारेन हेस्टिंग्स ही थे, यानी ऑप्शन बी को टिक करेंगे। बंगाल का विभाजन 1905 में किसकी अध्यक्षता में हुआ? बंगाल का विभाजन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। और पिछली बार भी क्वेश्चंस पूछा गया था लॉर्ड कर्जन से, तो आप अच्छे तरीके से इनको याद रखिएगा, लॉर्ड कर्जन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भारत के आखिरी ब्रिटिश वायसराय कौन था? भारत के आखिरी ब्रिटिश वायसराय कौन थे? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, यानी कि लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन ऑप्शन सी को टिक करेंगे। और स्वतंत्र भारत के प्रथम जो कि वायसराय कौन थे? आ, तो राइट आंसर हमारा बन जाएगा राजगोपालचारी, ठीक है, राजगोपालचारी। अगला क्वेश्चन क्या है, सती प्रथा को समाप्त किसके द्वारा किया गया? सती प्रथा को किसके द्वारा समाप्त किया कर दिया गया था? सती प्रथा अठारह सौ उनतीस में राजा राम मोहन राय के सहयोग से लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने समाप्त किया, यानी ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, ऑप्शन डी। श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और किनके बीच हुई थी? श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और किसके बीच हुई थी? तो तीसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ उसका समापन श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा ही हुआ। कॉर्नवालिस, टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के मध्य, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए, किसके प्रशासन के तहत भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का कार्य शुरू हुआ? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का कार्य स्टार्ट हुआ, ये हम कहेंगे 1861 में स्टार्ट हुआ था लॉर्ड कैनिंग के समय में। और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना जब की गई थी वो लॉर्ड कर्जन के समय में किया गया था। तो ये दोनों अब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी जो कि सही ढंग से मेल नहीं है? तो यहाँ पे बताइए कि कौन गलत तरीके से मैच किया गया। लॉर्ड डलहौजी 1848 में इन्होंने हड़प नीति को स्टार्ट किया, जिसको इंग्लिश में हम लोग डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स के नाम से जानते हैं, हड़प नीति।
और लॉर्ड मिंटो की बात करें तो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के साथ इनका बिल्कुल सही संबंध है। लॉर्ड वेलेजली की बात करें तो सहायक गठबंधन ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया था। और Lord Curzon vernacular press act के साथ बिल्कुल भी संबंध नहीं है, क्योंकि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को स्टार्ट किया गया था, लागू किया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा, जबकि इसको समाप्त किया गया लॉर्ड रिपन के द्वारा। कर्जन के साथ यहाँ पे कोई भी संबंध नहीं बनता वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का। तो यहाँ पे हम कहेंगे ऑप्शन डी जो कि गलत है और हम डी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके साथ महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित करने और गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया था? वो कौन थे? लॉर्ड इरविन। गांधी इरविन समझौता आपने पढ़ा होगा, लॉर्ड इरविन बिल्कुल सही होगा। जल्दी से आप कमेंट करके ये बताएं कि ये गांधी इरविन समझौता जब हुआ वो कौन सा डेट था। डेट के साथ आपको ईस्वी भी मेंशन करके नीचे कमेंट करके बताना है। तो जल्दी से कमेंट करके राइट आंसर बताइए। अगला क्वेश्चन, भारतीय रेलवे और टेलीग्राफ सेवा किसके शासनकाल में स्टार्ट हुआ? भारतीय रेलवे और टेलीग्राफ जो सेवा स्टार्ट हुआ था वो लॉर्ड डलहौजी के समय में स्टार्ट हुआ, यानी ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बंगाल के स्थायी बंदोबस्त से जुड़ा था? स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे लॉर्ड कॉर्नवालिस, यानी ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह के रोज़ाना न्यू वीडियोस, न्यू कंटेंट हमेशा मिलते रहता है। तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन रखें। और आज के इस वीडियो का लाइक का टारगेट हम रखते हैं 600 लाइक्स का। आई होप कि फ्रेंड्स आप लोग बहुत आसान तरीके से इसको कंप्लीट करेंगे। 600 लाइक्स आपके लिए टारगेट है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाना जाता है? आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं कौन? Right answer option D, Lord Dalhousie. ठीक है, लॉर्ड डलहौजी बिल्कुल सही आंसर है। देखिए इनके समय में दो तीन घटनाएं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, जैसे ऊपर हम लोगों ने देखा था, सबसे पहले इन्होंने ट्रेन को स्टार्ट किया। ट्रेन को स्टार्टिंग कब किया गया था ये आपको ये डेट याद रखना है, 16 अप्रैल। ठीक है, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। और साथ ही साथ इन्होंने अपने समय में 1848 में जो डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स यानी जिसको हड़प नीति को स्टार्ट किया, इसलिए ये काफ़ी चर्चा में रहते हैं और इनको आधुनिक भारत के जन्मदाता के रूप में भी जाना जाता है, तो ये आपको याद रखना है। फिलहाल यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है, निम्नलिखित गवर्नर जनरल में कौन टीपू सुल्तान के खिलाफ ट्रिपल अलायंस का गठन किया था? ट्रिपल अलायंस का गठन किसने किया था? तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा कॉर्नवालिस, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, कॉर्नवालिस। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन शिमला में वाइसरीगल लॉज ऑफ और बॉटनिकल गार्डन के निर्माण में गहरी रुचि रखता है और 1848 में पहला निवासी बन गया?
तो बताइए कि वाइसरीगल जो लॉज है इसकी स्थापना किसने किया था, निर्माण में किसने रुचि रखा था? ए लॉर्ड डफरिन। 1848 की बात की जाए तो लॉर्ड डफरिन थे उसमें, और लॉर्ड डफरिन के समय में एक बहुत इंपॉर्टेंट जो घटना है अठारह का, ये आपको याद रखना है क्योंकि इन्हीं के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किसने 1911 में रास बिहारी बोस की अध्यक्षता वाली दिल्ली षड्यंत्र मामले में हत्या के प्रयास का लक्ष्य रखा था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर बन जाता है ऑप्शन सी लॉर्ड हार्डिंग। ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए, रॉलेट अधिनियम जो सरकार को अनिश्चित काल के लिए बिना परीक्षण के लोगों को हिरासत करने के अधिकृत करता है, किसके समय की ये घटना है? रॉलिंग सॉरी रॉलेट एक्ट, जिसको रॉलेट अधिनियम कहते हैं। तो ये घटना है लॉर्ड चेम्सफोर्ड की। लॉर्ड चेम्सफोर्ड ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, जो कि 1919 की ये घटना है। नेक्स्ट वन क्या है, निम्नलिखित में से कौन भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में जाने जाते हैं? स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार रिपीट हुआ है। स्थानीय स्वशासन लॉर्ड रिपन को कहते हैं, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट वन, भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना कब हुई थी? भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना कब हुई थी? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे अगर आपसे प्रथम पूछा जा रहा है तो राइट आंसर हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे, क्योंकि भारत में जो प्रथम जनगणना हुई अठारह सौ इक्यासी में हुआ था, सॉरी अठारह सौ बहत्तर में हुआ था प्रथम जनगणना, जो कि लॉर्ड मेयो के समय में। और निश्चित समय से अगर बात करें, निश्चित जो जनगणना दस वर्ष पर प्रत्येक वर्ष अब की जाती है, ये जो जनगणना स्टार्ट हुआ अठारह सौ इक्यासी से। अगर नियमित रूप से क्वेश्चंस में पूछे तब हम वहाँ पे लॉर्ड रिपन को टिक करेंगे। प्रथम जनगणना की बात करें तो लॉर्ड मेयो के समय में अठारह सौ बहत्तर में हुआ था। तो फिलहाल यहाँ पे हम ऑप्शन सी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। इनमें से किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने व उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल की? पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, तो राइट आंसर क्या होगा? 1909, और 1909 था लॉर्ड मिंटो। ठीक है, लॉर्ड मिंटो यानी ऑप्शन डी को टिक करेंगे, लॉर्ड मिंटो। निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो बताइए यहाँ पे कौन गलत तरीके से मैच करता है। देखिए पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का संबंध वारेन हेस्टिंग्स के साथ बिल्कुल सही है। डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स डलहौजी, जिसको हड़प नीति कह सकते हैं, अठारह सौ अड़तालीस। वर्नाकुलर स्पेस एक्ट को स्टार्ट किया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा लागू किया गया था अठारह सौ अड़तालीस में। तो यहाँ पे कर्जन के साथ ये गलत है तो सी को टिक करेंगे। और इल्बर्ट बिल अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि इल्बर्ट बिल के साथ लॉर्ड रिपन, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई थी? फूट डालो और राज करो की जो नीति अपनाई थी किसने? तो कर्जन ने। ऑप्शन ए कर्जन बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? Gopal Krishna Gokhale. Option B Gopal Krishna Gokhale. British Bharat राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ। ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख जो विस्तार हुआ वो किसके समय में हुआ था?
ऑप्शन बी डलहौजी के समय में, ठीक है, डलहौजी के समय में ऑप्शन बी। प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ? प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट को पारित किया गया था कर्जन के समय में। C will be right answer, Curzon के समय में। निम्नलिखित में से कौन भारत के एकमात्र यहूदी वाइसराय था? भारत का एकमात्र यहूदी वाइसराय था। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? Option D, Lord Reading. देखिए लॉर्ड रीडिंग के समय में बहुत सारी घटनाएं हुई थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका समय जो था 1921 से 1926 तक था। और सबसे इंपॉर्टेंट घटना प्रिंस ऑफ वेल्स जो थे इन्हीं के समय में यात्रा पर आए हुए थे 1921 में। मोपला विद्रोह मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो ये याद रखिएगा केरल के मालाबार तट पर जो मोपला विद्रोह हुआ 1921 में इन्हीं के समय में हुआ था। और एम एन राय ने 1921 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन भी किया था लॉर्ड रीडिंग के समय में। किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ किया था? रेल यात्रा प्रारंभ किया था किस कंपनी ने? तो इस कंपनी का नाम था Great Indian Peninsula Railway. Option B बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। अगला क्वेश्चन, पेशवाई को समाप्त कर दिया, यानी कि मराठा जो शक्ति थी उसको पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया था किसके समय में या फिर कब, दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पेशवाई को समाप्त कर दिया गया था कब? तो ये समाप्त किया था लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने इसको समाप्त किया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स का समय कब था? 1823 से लेकर सॉरी 1813 से लेकर के 1823 तक था। और इनके समय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना घटी थी, सुगौली की संधि 1816 में। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी को टिक करेंगे 1818। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना, और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो चौथी आंग्ल मराठा युद्ध हुआ ये भी इन्हीं के समय में हुआ था 1818 में। तो ये सब कभी देता है सत्रह अठारह सौ सत्रह से 1818, तो ये दोनों अपडेट याद रख सकते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके काल में हुई थी? मैंने आपको ऊपर बताया था कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो कार्य स्टार्ट किया गया था वो लॉर्ड कैनिंग के समय हुआ था, लेकिन ये सर्वेक्षण की जो स्थापना की गई वो कर्जन के द्वारा की गई, यानी सी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंध था? ठगों का दमन 1830 में किया गया था और राजा राम मोहन राय के साथ साथ कैप्टन सलीमन। तो उस वक्त जो गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? गवर्नर जनरल थे Lord William Bentinck, Captain Sleeman, और इन दोनों के सहयोग से इन दोनों ने मिलकर के किया। तो यानी संबंध तो तीनों रखते हैं, कहीं ना कहीं से संबंध तो तीनों का है। तो यहाँ पे इसलिए हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त सभी। अगर ऑप्शंस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक नहीं रहता तो वहाँ पे हम लोग बी और सी दोनों को टिक कर सकते थे, ठीक है। तो फिलहाल आप इस, इस क्वेश्चन को अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस को हम सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट वन क्या है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब बिछाई गई थी? ऊपर में ऑलरेडी डिस्कस हम लोगों ने किया था कि जो डलहौजी थे उन्होंने सबसे पहले भारत में ट्रेन को स्टार्ट किया था मुंबई से, बम्बई कह सकते हैं, मुंबई नहीं, बम्बई से थाने तक, ठीक है, बम्बई से थाने तक स्टार्ट किया गया था। और ये अठारह सौ तिरपन में हुआ, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में सबसे पहली ट्रेन चली थी। ब्रिटिश भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने किसके कार्यकाल में किया गया? कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित 1912 में किया गया था लॉर्ड हार्डिंग के समय में, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट वन देखिए, तथाकथित सुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? सुशासन के आधार पर गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य को प्रशासन में ले लिया था। Correct answer option C, Lord William Bentinck, Lord William Bentinck. और इसी तरह कुशासन के आधार पर जो लॉर्ड डलहौजी थे अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ छप्पन में अवध को मिला लिया था। ये भी इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ छप्पन में अवध को लॉर्ड डलहौजी ने। स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ? अब मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है, अब इसका राइट आंसर आप नीचे कमेंट करेंगे। सैंतीस का राइट आंसर आप नीचे बताइएगा कि क्या होगा, ए बी सी डी क्या होगा राइट आंसर। स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ था? अगला क्वेश्चन, किस वायसराय की हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब वह भ्रमण पर थे एक दंडित अपराधी के द्वारा की गई थी? ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। अंडमान निकोबार में इनकी हत्या कर दी गई थी, इनका नाम था लॉर्ड मेयो, ठीक है, Lord Mayo option C. Next one, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो बताइए कि यहाँ पे गलत सभी किया गया लेकिन एक सही तरीके से मैच करता है। तो देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस स्थायी बंदोबस्त के साथ बिल्कुल सही है। और यहाँ पे अगर हम देखें चतुराई निष्क्रियता की अगर हम यहाँ पे देखें तो लॉरेंस होगा, ये लॉरेंस होना चाहिए था, ये गलत है। सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली के साथ होना चाहिए था, ये भी गलत हो गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में और उस वक्त कौन थे, ऊपर में डिस्कस किए थे ना, अठारह सौ पिचासी में डफरिन होगा, ना कि यहाँ पे कैनिंग। तो ये पॉइंट गलत है, कैनिंग के साथ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संबंध हो जाता है, ये याद रखिएगा। तो राइट आंसर क्या बन गया, ऑप्शन ए, जो कि बिल्कुल सही तरीके से सुमेलित करता है। चलिए नेक्स्ट वन देखिए, लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा जो कि आपके लिए क्यूज का होगा। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया? दास प्रथा को समाप्त किया, क्या हुआ सही आंसर? दास प्रथा को समाप्त किया था लॉर्ड एलेनबरो ने, ठीक है, अठारह सौ तैंतालीस में, जो कि चार्टर एक्ट क्या था, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा, ठीक है, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा अठारह सौ तैंतालीस में इन्होंने दास प्रथा को समाप्त किया। तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज की ये वीडियो डेफिनेटली पसंद आएगा। अब जल्दी से क्यूज का क्वेश्चन है आपके लिए राइट आंसर नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि क्या होना चाहिए, का, क्या क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है, यानी तीन जो क्वेश्चन है यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से मैच करता है, एक यहाँ पे गलत है और वो गलत जो है वो आपको बताना है और साथ ही साथ उसके बारे में अगर आपको अच्छे तरीके से नॉलेज है तो आप और भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। मॉर्निंग मैंने आपको करंट अफेयर्स का वीडियो दिया है, पाँच सौ करंट अफेयर्स का एक काफ़ी अच्छा वीडियो है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। और इसका नेक्स्ट पार्ट भी हम बहुत जल्द लाने वाले हैं जिसमें और भी आपको तीन सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे। तो बस आप हमारे साथ बने रहिए और अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन में लगे रहिए। जो टॉपिक आपको दिया गया उस टॉपिक को पहले पढ़िए और उसके बाद हमारी वीडियो को देखिए, ताकि आपको एक तरह से नॉलेज हो सके कि हाँ रिवीजन्स किस तरह से करना है और अपने टॉपिक को किस तरह से पढ़ना है, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.